तो चलिए फ्रेंड्स, आज बनाते हैं कोकोनट की बर्फ़ी। यदि आपको कुछ मीठा खाने का मन करे तो इसे बना लें, फटाफट से ही बन करके तैयार हो जाती है और इसमें ज़्यादा सामग्री की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। बहुत ही सॉफ्ट मुलायम सी बनती है। तो इसके लिए हमने यहाँ पर एक मिक्सी का जार लिया, इसमें आधा कप दूध का पाउडर डाल देंगे, आधा कप चीनी डाल देंगे। अब इसके साथ एक कप दूध डाल देंगे। अब इसमें दो चम्मच यानी कि दो टेबल स्पून फ्रेश मलाई डाल दें जो दूध के ऊपर जमी होती है। इसी के साथ में हाफ़ टी स्पून इलायची का पाउडर डाल देंगे, सभी को ब्लेंड कर लेंगे। तो यहाँ पर इसको साइड में रखते हैं। इधर एक कढ़ाई गर्म होने के लिए रखिए, इसमें दो टीस्पून घी डाल देंगे, देसी घी डालेंगे, गैस की फ्लेम स्लो रखेंगे। और 200 ग्राम कोकोनट का चूरा लिया है जिसे हमने अच्छे से रोस्ट कर लेना है स्लो फ्लेम पे। अब हमने जो मिक्सचर बना के रखा था वो इसमें ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से कुक करेंगे। तकरीबन छः से सात मिनट या आठ मिनट लग जाएंगे, जब तक कि दूध पूरी तरीके से सूख नहीं जाता तब तक आपने इसे रोस्ट अच्छे से कुक कर लेना है। गैस की फ्लेम मीडियम और लो के बीच रखेंगे और अच्छे से इसे पकाएंगे। जब ये तला छोड़ने लगेगा ना उस टाइम ये देखिए इस तरीके से थिक हो जाएगा, तब गैस की फ्लेम ऑफ कर देना है। और पहले से एक प्लेट में या थाली में आपने हल्का सा घी लगा लें, उसके बाद इसे डाल के सेट कर लें। अब गार्निश कर लें, आपको जैसा पसंद हो। मैं यहाँ पर पिस्ता और बादाम के साथ गार्निश कर रही हूँ और दो घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे, उससे ये अच्छे से सेट हो जाएगी। दो घंटे बाद निकाल के आपने इसे कट कर लेना है मनपसंद आकार में और ये बहुत ही मज़ेदार सी आपकी मिठाई बन करके तैयार है। तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपनी फ्रेंड्स एंड फैमिली पे। चैनल पे पहले बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और ऐसे ही अच्छी अच्छी रेसिपी देखने के लिए। तो ये बहुत ही मज़ेदार सी बनी थी और देखिए कितनी आसानी से निकल भी गई है। मैंने इसे स्क्वायर पीस में कट किया था।